हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, अनुस्वार अनुनासिक के बाद अब हम जानेंगे विसर्ग का प्रयोग। बच्चों, विसर्ग दो बिंदुओं के रूप में दर्शाया जाता है। ये हमेशा शब्द के अंत में आता है ज़्यादातर, लेकिन कुछ एक शब्दों में कभी बीच में भी आ जाता है। विसर्ग के शब्दों का प्रयोग अधिकतर संस्कृत शब्दों में होता है और ये संस्कृत के ही शब्द होते हैं जो हम हिंदी भाषा में प्रयोग करते हैं। इसके बारे में आप विस्तार पूर्वक आगे पढ़ेंगे। फ़िलहाल आप जान लीजिए विसर्ग होता क्या है। इस तरह दो बिंदुओं के रूप में विसर्ग दर्शाया जाता है, जैसे छ। उच्चारण ह की तरह होगा, ह, छ, ह का साउंड आएगा। नमः। ध्यान दीजिएगा, ह का साउंड विसर्ग लगा दीजिए। जैसे अतः, नमः, ये इसके शब्द हैं। आपने इनका अभ्यास करना है। आगे है शब्द जैसे पुनः, शनः, दुख, प्रातः, स्वतः। स्वतः का अर्थ है अपने आप। अंत में ह का साउंड आ रहा है। फलतः, मूलतः, अक्षरशः, साधारणतः, दुस्साहस। देखो यहाँ पर दुस्साहस में बीच में आ गया विसर्ग, अधिकतर नहीं आता लेकिन कुछ एक आध शब्दों में आता है। आगे इसके शब्द है जैसे निःसहाय, निःसंकोच, निःशब्द। ध्यान रखना, ह का उच्चारण देखकर आपने आगे बढ़ना है। जैसे निः सहाय, निः संकोच, निःशब्द। तो ये थे विसर्ग के शब्द। अब विसर्ग को कैसे वाक्य में प्रयोग करना है वो भी पढ़ लेते हैं। जैसे कि प्रातः काल उठो, ईश नमन में शीश झुकाओ, किसी को दुख मत दो, शनैः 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 आगे बढ़ो, निःकाम और निःकपट बनो, नियम का अक्षरशः पालन करो, दुस्साहस मत करो, अपनी बात निः संकोच कहो। तो देखा कैसे ह का उच्चारण इसमें आ गया और आसान है। उच्चारण आते ही आपने विसर्ग का प्रयोग कर देना है। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।